Bihar board से जितने भी स्टूडेंट्स मैट्रिक या इंटर की बोर्ड परीक्षा 2021 में उत्तीर्ण किए हैं, तो आपको जो शिक्षा विभाग के तरफ से प्रोत्साहन राशि दिया जाता है मैट्रिक पास सभी छात्र छात्राओं को आपके दस हज़ार रुपया और इंटरमीडिएट पास सिर्फ छात्राओं को पच्चीस हज़ार रुपया, उसके लिए ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत हो चुका है। तो अभी के इस वीडियो में हम लोग कुछ महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन और कुछ महत्वपूर्ण सावधानियों की बात करेंगे कि जो सावधानियां आप चाहे अपना फॉर्म अपने से फिल करें या साइबर कैफे के माध्यम से फिल करवाएं, लेकिन अगर ये छोटी-छोटी गलती आप नहीं करेंगे तो इससे क्या होगा कि आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। नहीं तो काफ़ी विद्यार्थी फॉर्म भरवाते समय और उससे पहले और उसके बाद में भी छोटी-छोटी कुछ गलती कर देते हैं, जिनके वजह से उनका अकाउंट पेंडिंग में चला जाता है या उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है, जिससे कि उनको पैसा आने में काफ़ी देर लग जाता है या काफ़ी छात्र छात्राओं का तो पैसा आता भी नहीं है। तो आपको कौन-कौन सी सावधानी बरतना है, जो भी मैं स्टेप बता रहा हूं, अगर इतना स्टेप करके आप ऑनलाइन आवेदन कराएंगे और ऑनलाइन आवेदन करने के बाद भी जो जो मैं स्टेप बता रहा हूं उतना अगर करके आप अपना आवेदन चेक कर लेंगे तो आपका पैसा सबसे पहले आ जाएगा। तो इन सभी प्रक्रियाओं को करने के लिए आपको अपने मोबाइल का कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है। ध्यान से जरूर समझिएगा इस बात को। जैसे मैंने अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र ओपन किया, ऐसे ही आप अपने मोबाइल का कोई भी ब्राउज़र ओपन कीजिए और गूगल सर्च बॉक्स में आ जाइए और इस चैनल का नाम ऐसे A r Carrier Point आपको टाइप करके सर्च कर देना है। ऐसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह सर्च रिजल्ट आएगा और जहां पे आपको दिखाई देगा A R career point dot in, simple सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। या अगर आप सीधे A R career point dot in website पे पहुंचना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, वहां पे क्लिक करके यहां पे आप पहुंच सकते हैं। यहीं पे आप थोड़ा सा नीचे की तरफ बढ़िएगा, थोड़ा सा और नीचे बढ़िएगा तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे दस हज़ार पच्चीस हज़ार के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म यहाँ पे शुरू हो चुका है। सिंपल सा आपने को इस पोस्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप जैसे ही पहुंचेंगे तो यहाँ पे एक एक जानकारी अपडेट किया गया है। यहाँ से ध्यान से एक एक बात को समझिएगा, सिर्फ आपको महत्वपूर्ण बात बताऊंगा कि क्या क्या यहाँ से आपको समझना है। तेरह एक से शुरू हुआ है आवेदन, इकतीस तीन तक डेट है, काफी अभी लंबा समय है। यहीं पे ट्वेल्व क्लास के लिए भी है, तेरह एक से वो भी शुरू हुआ है, इकतीस तक लास्ट डेट है। यहीं पे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो सभी क्राइटेरिया बताया गया है। यहीं पे थोड़ा सा नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पे इस साल एक अविवाहित प्रमाण पत्र अर्थात कि अनमैरिड सर्टिफिकेट माना जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे उसका पीडीएफ दिया गया। तो सिंपल सा आपको अविवाहित प्रमाण पत्र बनवाने के लिए यहाँ पे जो क्लिक here है, सिंपल सा आपको इस क्लिक here पे क्लिक कर देना है। ऐसे कुछ परमिशन मांगेगा, आप कहीं पे इस पे क्लिक कीजिएगा। आपके इंटरनेट स्पीड पे डिपेंड करेगा। कुछ इस तरह आपके सामने अविवाहित प्रमाण पत्र डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देख रहे हैं, सिंपल सा आपको यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड करके इसका पीडीएफ निकलवा कर और इसका आपको क्या करना है, यहाँ पे सभी जानकारी भर के और यहाँ पे आपको ग्राम प्रधान या सरपंच से या वार्ड मेंबर से किसी का स्टाम्प के साथ में यहाँ पे मुहर करा लेना है, बस यही अपडेट करना, यही आपको अपलोड कर देना होता है। यही है, यहाँ पे देख पा रहे हैं अनमैरिड सर्टिफिकेट। तो आपने देखा कि अनमैरिड सर्टिफिकेट बनवाने के लिए आपको कहीं नहीं जाना है, सिंपल सा यहाँ से आपको इसका पीडीएफ डाउनलोड करके और वहाँ पे मोहर सिग्नेचर करा लेना है। आपका सर्टिफिकेट सभी काम आप यहाँ से इस वेबसाइट पे पहुँच के कर सकते हैं। यहीं पे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो इसके लिए जीरो रुपया फी, अर्थात कि आवेदन के लिए कोई भी फी नहीं है। लेकिन अगर आप साइबर कैफे के माध्यम से कराते हैं तो लोग कुछ रुपया फी लेते हैं। अब यहीं पे नीचे की तरफ बढ़िएगा तो यहाँ पे महत्वपूर्ण जानकारी शुरू होता है। अगर आप टेंथ के छात्र हैं तो यहाँ पे देखिए टेंथ पास के लिए सभी लिंक यहाँ पे दिया गया है। अगर आप ट्वेल्थ पास किए हैं तो आपके लिए यहाँ पे सभी लिंक मिल जाएगा, सेम प्रक्रिया। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले अगर आप टेंथ पास है तो यहाँ पे मैं जो प्रक्रिया बता रहा हूँ यहाँ से आपको करना है। अगर आप ट्वेल्थ पास है तो सभी प्रक्रिया सेम है, यहाँ से आपको करना है। से आपको अप्लाई करने से पहले लिंक वन या लिंक दो पे क्लिक करना है। जैसे मैंने लिंक वन पे क्लिक किया तो आपके सामने कुछ इस तरह ओपन हो जाएगा। ये टेंथ पास का आप ट्वेल्थ पास है तो सेम प्रक्रिया मैं बता रहा हूं, वहीं से आप कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए लास्ट डेट आपको मिल जाएगा और यहाँ पे इंस्ट्रक्शन है कि आपका बैंक खाता किसका होना चाहिए, आपको ज्वाइंट अकाउंट नहीं देना है। और जो भी अकाउंट आप दे रहे हैं, जो भी बैंक खाता आप देख रहे हैं, उस अकाउंट को जब तक पैसा नहीं आता है तब तक आपको एक्टिव रखना है। और यहाँ पे जो बोला गया था अविवाहित होने का प्रमाण पत्र कि आप अविवाहित थे, ये सभी जानकारी यहाँ पे कि आप बिहार के निवासी हैं, ये सभी जानकारी आपको पढ़ लेना है। ये महत्वपूर्ण इंस्ट्रक्शन है, इसको एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा ऑनलाइन आवेदन कराने से पहले। और उससे जरूरी होता है कि आपके लिए स्टूडेंट लिस्ट बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से जारी किया गया है और आप किसी भी कोटि के छात्र हैं, अगर आपका नाम स्टूडेंट लिस्ट में है तब आप इसके लिए एलिजिबल है, आवेदन करेंगे आपको पैसा मिलेगा। तो अगर आप टेंथ पास किए हैं तो आपको स्टूडेंट लिस्ट यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे 2021 के सामने क्लिक here पे क्लिक करके आप देख सकते हैं अपना नाम। और अगर आप ट्वेल्व पास किए हैं तो ट्वेल्व पास के लिए यहाँ पे स्टूडेंट लिस्ट है, सेम प्रक्रिया आपको करना है, इसमें कोई अंतर नहीं। जैसे मुझे अपना नाम देखना है तो सिंपल सा स्टूडेंट लिस्ट के सामने बने हुए देखिए क्लिक here पे हमने क्लिक किया, आप टेंथ के पास हैं या ट्वेल्व वहीं से आप देख सकते हैं, आपके अपने सेम प्रक्रिया है। यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से होंगे। फिर यहाँ पे आपका जो भी कॉलेज स्कूल होगा यहाँ पे आ जाएगा, सिंपल सा उसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे व्यू बटन पे अपने को क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे सभी जानकारी आपका आ जाएगा कि आपका नाम इसमें होगा, तो यहाँ पे देख लेना आपके फादर्स नेम, मदर्स नेम, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर का लास्ट डिजिट। तो ये आप फॉर्म भरने से पहले जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि इस लिस्ट में आपका नाम होगा तभी आप इसके लिए आवेदन करेंगे तो पैसा आएगा। और उसके बाद फॉर्म भरने के बाद भी आकर इस लिस्ट में आपको नाम देखना है। शुरू में ही मैंने बोल दिया कि ये सभी छोटी छोटी सावधानी आप बरतेंगे तब आपका पैसा आ जाएगा। कि आपको क्या करना है कि पहले नाम देखकर तब ऑनलाइन आवेदन करना है, उसके बाद जैसे ही आप ऑनलाइन आवेदन कर लेंगे फिर यही प्रक्रिया करना है और यहाँ पे आके तब चेक कीजिएगा, तब आपका अकाउंट नंबर यहाँ पे शो कर रहा होगा, यहाँ पे आधार नंबर आपका शो करेगा। यहाँ पे जो not submitted दिखा रहा है यहाँ पे आपका सबमिटेड दिखाएगा। यहाँ पे अकाउंट स्टेटस अगर रिजेक्ट होगा तो यहीं पे दिखाएगा, अगर आपका पेमेंट रिजेक्ट का कोई कारण होगा तो यहीं पे शो करेगा। तो आपको क्या करना है, फॉर्म भरने से पहले और फॉर्म भरने के बाद यहाँ पे चेक करना है कि अगर आपका फॉर्म सबमिट हो गया तो यहाँ पे आपका सभी डाटा शो करना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आप क्लियर समझ रहे हैं कि आपको फॉर्म अप्लाई करने से पहले क्या करना है, लिंक वन लिंक दो पे क्लिक करके आपको सभी नोटिफिकेशन पढ़ना है। उसके बाद स्टूडेंट लिस्ट में आपको नाम देखना है। फॉर्म भरा जाएगा, आप कहीं से भरवा रहे हैं या खुद से भर रहे हैं। उसके बाद फिर आकर आपको स्टूडेंट लिस्ट पे क्लिक करना है और जैसे मैंने बताया वहां पे सभी चीज़ आपको चेक करना है कि अब अपडेट हो गया है कि नहीं, वहां पे अपडेट हो जाएगा। और फॉर्म भराने के बाद फिर आपको क्या करना है वो तो चेक करना ही है। उसके बाद यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन बना है, यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करना है। अगर ट्वेल्व का होगा तो नीचे लिंक सेम है, सेम प्रक्रिया है। और यहाँ पे आके आप अगर साइबर कैफे या कहीं से भरवा रहे हैं तो यूजर आईडी पासवर्ड आपको वहां से ले लेना है और कैप्चा फिल करके लॉगिन करके आपको देख लेना है कि वो लोग सभी जानकारी आपका सही सही भरे हैं कि नहीं। और उसके बाद आपको क्या करना है कि स्टूडेंट लॉगिन पे चेक करने के बाद आपको आपका आवेदन चेक करना है कि आपका आवेदन का लिस्ट, आपका आवेदन का स्टेटस क्या आपका पैसा आया कि नहीं। तो इसके लिए एप्लीकेशन स्टेटस का लिंक दिया गया है, क्लिक here पे सिंपल सा आपको क्लिक here पे क्लिक करके और जो आपको लोग जहां से भी आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा उस रजिस्ट्रेशन नंबर को डाल के यहाँ पे सर्च आपको करके देख लेना है कि आपका पैसा कब तक आएगा। यहाँ पे सभी जानकारी आपका शो होगा। आज के इस पूरे वीडियो के मैं आपको सारांश बता दूं तो A R career point dot in website पे आप पहुंचिए और यहाँ पे एक एक जानकारी आपके लिए अपडेट किया गया। यहाँ पे डेट भी आगे जैसे जैसे बढ़ेगा यहाँ पे अपडेट होगा और यहीं पे आपको नीचे की तरफ बढ़ना और एक एक क्राइटेरिया आपको पढ़ लेना और अविवाहित प्रमाण पत्र का यहाँ पे पीडीएफ आपको मिल जाएगा, यहाँ से डाउनलोड करके आप बनवा सकते हैं। और ऑनलाइन आवेदन करने से पूर्व आपको लिंक वन या लिंक दो पे क्लिक करके आपको क्या करना है कि पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ना है। उसके बाद आपको स्टूडेंट लिस्ट में नाम देख लेना है। अगर आपका स्टूडेंट लिस्ट में नाम होगा और सेम काम, ये टेंथ का मैं बता रहा हूँ, यहीं पर अगर आप ट्वेल्थ पास किए तो सेम काम यहीं से आप कर सकते हैं। अगर स्टूडेंट लिस्ट में आपका नाम होगा तो आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो आपका पैसा आ जाएगा, लेकिन जैसे ही आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे उसके बाद आपका जैसे ही फॉर्म सबमिट हो जाएगा फिर आपको स्टूडेंट लिस्ट पे क्लिक करके और जो जो जानकारी आपने दिया है कि अकाउंट नंबर, आधार नंबर वहाँ पे अपडेट हुआ है कि नहीं, उसको फिर आपको चेक करना है। और उसके बाद यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन पे आके आपका यूजर आईडी जो पासवर्ड मिला है उससे आपको पता कर लेना है आपका सभी जानकारी सही सही भरा गया है कि नहीं। और यहाँ से आकर आप हमेशा अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक करते रहेंगे कि आपका अकाउंट रिजेक्ट तो नहीं आया कि नहीं और कब तक आ जाएगा। यहाँ से एप्लीकेशन स्टेटस से सभी चीज आपको जानकारी मिलते रहेगा। अर्थात कि आप A R career point dot in website पे पहुंच के अगर आप टेंथ या ट्वेल्थ दो हज़ार इक्कीस में पास किए हैं तो सभी अपडेट और सभी काम यहाँ से आप कर सकते हैं। आप खुद से यहाँ से फॉर्म भी भर सकते हैं। उम्मीद करता हूं जो जो जानकारी बताया गया अगर इतना आप सावधानी बरतते हैं तो आपका पैसा सबसे पहले आएगा। और आपका फॉर्म अगर किसी कारण से कोई भी गड़बड़ी होता है तो यहाँ से आकर एप्लीकेशन स्टेटस में आप रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर चेक करेंगे तो वहां से सभी अपडेट आपको मिल जाएगा। तो ऐसे आप अपडेट रहिए और जाकर अपना फॉर्म आप अपने से भर सकते हैं या कहीं से भरवा भी सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।